चलिए तो आज स्टार्ट करेंगे tribes of India या भारत की जनजातियां। भूगोल के हिसाब से देखोगे तो पीएससी में एक क्वेश्चन जरूर पूछता है। नॉर्मल क्वेश्चन क्या रहेगा, कौन सी जनजाति किस राज्य से बिलोंग करती है। इसके अलावा अगर बाकी होता तो स्टेट के हिसाब से रहता है, अलग अलग स्टेट का जो पीएससी रहता है वो अपनी जनजातियों के कल्चर वगैरह के बारे में पूछता है, या अगर कोई ऐसी जनजाति है जिसका कल्चर इंपॉर्टेंट तो उसके बारे में पूछेगा। इसके अलावा जो सेंसस रहते हैं जनजाति के आंकड़े, उनके ऊपर डिपेंड ध्यान देंगे हम लोग। तो पूरे इंडिया के मैप में अलग अलग जगह से जनजातियां पकड़ना शुरू करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। ये हमारा एक इंडिया का मैप बन गया है, इसी पे हम लोग भरना शुरू करेंगे। तो जैसे सबसे पहले बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश में जो जनजातियां मिलती हैं अपतानी, मिशमी, डफला, मिरी, आका, सिंगपो और खापती, ये जनजातियां मिलेंगी हमको अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल के नीचे बढ़ेंगे तो स्टेट आएगा नागालैंड। नागालैंड में मिलेगा अंगामी, सेमा, सितेंग, कोन्याक और लोथा, ये सारी मिलेंगे हमको नागालैंड में। नागालैंड के नीचे बढ़ते हैं तो स्टेट आएगा हमारा मणिपुर। तो मणिपुर में रहेगा कुकी, लेप्चा और मुद, ये तीन जनजातियां मिलेंगी। एक चीज़ और ध्यान देना है, जनजातियों में आसपास के टच वाला स्टेट नहीं देगा। अगर आपका ऐसा कुछ हो जाता है कि अंगामी आपसे पूछता है और नागालैंड नहीं दिखता, तो इससे जुड़े हुए स्टेट में छोटे बहुत वितरण रहता है, तो उसको पकड़ते हुए चलोगे। आजू बाजू के स्टेट में आप जो है स्विच कर सकते हो। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग मिजोरम में। तो मिजोरम में आएगी मिजो और लाखेर, जो यहाँ की इंपॉर्टेंट जातियाँ हैं। इसके अलावा कुकी वगैरह भी मिलेगा। ऐसे ही बात करेंगे त्रिपुरा में, तो त्रिपुरा में आएगा भूटिया और चकमा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो हम लोग बढ़ेंगे मेघालय में। तो मेघालय में याद रखना है हमार, जयंतिया, गारो और खासी। तो हमार, जयंतिया, गारो, खासी, ऐसे याद कर सकते हो कि हमार मतलब हमारी, तो याद करने के लिए गारो, खासी, जयंती, ये तीन पहाड़ियाँ बता रहे हैं मेघालय की, ये सारी जनजातियाँ होंगी हमारे पास। और आगे बढ़ेंगे हम लोग, देखेंगे असम में। तो असम में रहेगा मिकिर, चकमा, बोरो और कचारी। इसके अलावा बोडोलैंड वगैरह भी रहेगा, तो बोडो भी कर सकते हो आप उसको। ये सारे हो गए हमारे सेवन सिस्टर के अंदर कितनी जनजातियां पाई जाती हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट स्टेट आएगा इनसे लगा हुआ पश्चिम बंगाल। तो पश्चिम बंगाल में मिलेगा असुर, भूमिज, बिरहोर, लोथा, लेप्चा, पोलिया, माघ महाली, माल पहाड़िया। ये सारे के सारे हमको मिलेंगे पश्चिम बंगाल के अंतर्गत पाई जाने वाली जनजातियां। इसके बाद हम बढ़ेंगे तो पश्चिम बंगाल से लगा हुआ झारखंड। तो झारखंड में रहेगा संथाल, मुंडा, हो, बिरहोर, तमारिया, पहाड़िया और खारिया। तो इसको ऐसे याद कर सकते हो कि बिरहोर को मुंडा कर दिए हो आप, तो बिरहोर हो गया मुंडा, तो बिरहोर हो मुंडा, संथाल, पहाड़िया, खारिया और तमारिया, ये जनजातियां हमारे पास झारखंड में। आगे बढ़ेंगे तो झारखंड के बाद आते हैं उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में आपको याद रखना है राजी, बीड़कोल और भोक्सा।
याद रखोगे भुक्सा, ये तीन जनजातियां मिलेंगी। इसके अलावा उत्तराखंड चूंकि यूपी का ही हिस्सा था पहले, तो उत्तराखंड वाले को भी आप साथ में टच कर सकते हो, उसको भी देख लेते हैं हम लोग। तो उत्तराखंड में रहेगा जौनसारी, थारू, होटिया, खस और बुक्सा, ये सारी आपको मिलेगी उत्तराखंड में। आगे बढ़ेंगे, उत्तराखंड से लगा हुआ हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में रहेगा गद्दी, गुर्जर, किन्नौर, ये सारी जनजातियां पाई जाएंगी उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश में। आगे बढ़ेंगे, जम्मू कश्मीर में रहेगी गद्दी और बकरवाल, ये दो जनजातियां याद रखोगे। इसके अलावा और भी मिलती हैं पर गद्दी और बकरवाल इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। राजस्थान में करेंगे तो भील, कथेड़िया, मीणा और गरासिया, इसके साथ साथ बंजारा। तो भील और मीणा ये इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा बंजारा, कथेड़िया और गरासिया, इनको भी आपको याद रखना है। राजस्थान से लगा हुआ चलेंगे हम लोग गुजरात, तो गुजरात में मिलेगा मियाना, पटेलिया और डाफर। तो पटेल से याद रखना, गुजरात में हार्दिक पटेल, तो वो हो जाएगा, मियाना भी हो जाएगा, एक डाफर थोड़ा कंफ्यूज कर सकता है तो उसको याद रखते हुए चलोगे। नीचे बढ़ेंगे हम लोग तो केरल में चलते हैं। तो केरल में रहेगा इरूला, कडार, पुलियान और कुरुम्बा। इरूला, कडार, पुलियान, कुरुम्बा, इनको ध्यान रखोगे, ये केरल की जनजातियां हैं। ऐसे ही बढ़ेंगे तमिलनाडु में तो बड़ागा, टोडा, कोटा और कुरुम्बा। कुरुम्बा दोनों में मिलेगा, केरल और तमिलनाडु, इस चीज़ को ध्यान रखोगे। बड़ागा, टोडा और कोटा ये रहेंगे तमिलनाडु के साथ में। इसके बाद अगर बात करोगे तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, ये दोनों एक ही साथ का हिस्सा रहा है, पहले एक ही राज्य था, तो इनमें सारी जो मिलेंगी एक साथ ही आप बोलोगे आंध्र प्रदेश तेलंगाना में क्या क्या मिलती हैं, तो चेचू, यानाड़ी, खोंड, कोया, बगारा, बैगडाज, ये सारी की सारी जनजातियां आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों में मिलेंगी। इसके बाद बढ़ेंगे उड़ीसा में, तो उड़ीसा में रहेगा जुआग, सवारा और कांध। याद रखोगे जुआग, सवारा और कांध, ये है उड़ीसा की जनजातियां। फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे मध्य प्रदेश में तो कोल, मुंडा, भील, बैगा और लंबाड़ी। अब छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश भी एक दूसरे का हिस्सा रहा है, तो कुछ इंपॉर्टेंट जनजातियों पर फोकस करना है, बाकी छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश का अलग से स्टेट के अंदर करते ही हैं, वो सारे सर लोग आपको बताएंगे, बट जो इंपॉर्टेंट है उसको ध्यान रखोगे। कोल, मुंडा, भील, बैगा और लंबाड़ी ये रहेगा मध्य प्रदेश में। ऐसे ही छत्तीसगढ़ में अलग अलग जनजातियां हैं, जिसमें जो दो हैं क्षेत्र के हिसाब से आपको ध्यान रखना है, तो माड़िया या अभुजमाड़िया जो बोलते हैं अभुजमाड़ इलाके में मिलेगी, और कोरबा जो कोरबा के इलाके में मिलेंगी, तो इन दोनों को आपको याद रखना है। ऐसे ही हम लोग आगे बढ़ते हैं, अंडमान निकोबार द्वीप में देख लेंगे तो ओंगे, जरावा, शैंपेन और सेंटलीज, ये जो है नाम से अलग दिखेगा, बाकी अंडमानी, निकोबारी ये सब तो रहेंगे ही रहेंगे, जो नाम से अलग है उसको ध्यान रखना है। ओंगे, जरावा, शैंपेन और सेंटेनलीज, ये सारी जनजातियां मिलेंगी हमको अंडमान निकोबार में।
अब जिन स्टेट में नहीं लिखा गया है तो कुछ एक स्टेट है जहाँ पे जनजातियाँ बिल्कुल नहीं है, बाकी अदरवाइज जैसे महाराष्ट्र वगैरह का आप बोलोगे तो जो गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या तेलंगाना से लगी हुई जनजातियाँ हैं उनका वितरण आपको एक ही तरफ मिल जाएगा। पर्टिकुलर इनका अगर आप देखोगे तो कोई ऐसा खास है नहीं, बट जनसंख्या में ये लोग आ जाते हैं। ऐसा मान के चलना है कि इनमें भी है, आप ऐसा नहीं बोलोगे कि जहाँ पे नहीं भराया वहाँ पे नहीं है, उसका हम लोग अलग से पता कर लेंगे कि कौन कौन से ऐसे स्टेट है जहाँ पे जनजातियाँ नहीं है। आगे बढ़ेंगे हम लोग, जनजातियों का सेंसस देखेंगे। तो पहले जनगणना के हिसाब से समझते हैं। तो जनजाति जनसंख्या के बारे में अगर आपसे बोलेगा तो स्वतंत्र भारत की पहली जनसंख्या जो है वो होती है उन्नीस सौ इक्यावन में। इसमें कुल का पाँच दशमलव छह प्रतिशत जो थी जनजाति थी, मतलब भारत की कुल आबादी जितनी भी थी उस समय उसका पाँच दशमलव छह प्रतिशत जनजाति जनसंख्या थी। दो हज़ार एक में भारत की कुल जनसंख्या का आठ दशमलव दो प्रतिशत जनजाति संख्या जनसंख्या थी। और जो अभी लेटेस्ट आया हुआ है दो हज़ार ग्यारह, क्योंकि दो हज़ार इक्कीस का अभी तक डाटा आया नहीं है, तो दो हज़ार ग्यारह जो हमारी अंतिम जनगणना हुई है उसमें कुल जनसंख्या का भारत की आठ दशमलव छह प्रतिशत जनजाति जनसंख्या थी। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे सेंसस में ही। दो हज़ार एक से ग्यारह के मध्य अगर जनजाति की जनजातियों में दस की वृद्धि बोले कि दस साल में इनमें वृद्धि कितनी हुई है, तो कुल दस की वृद्धि हुई है इनकी तेईस दशमलव सात प्रतिशत जनजातियों में। और अगर ग्रामीण इलाकों में कहा जाएगा तो ग्रामीण जनजाति क्षेत्रों में वृद्धि हुई है इक्कीस दशमलव तीन प्रतिशत, जबकि शहरी क्षेत्र की जनजाति वृद्धि दस की थी उनचास दशमलव सात प्रतिशत। तो एटलीस्ट आपको इतना डाटा याद होना चाहिए सेंसस में। लिंगानुपात की बात करेंगे तो जनजाति का लिंगानुपात भारत में नौ सौ नब्बे है। सर्वाधिक अगर लिंगानुपात वाले राज्य की बात करेंगे तो याद रखना जनजातियों में सर्वाधिक लिंगानुपात गोवा राज्य के अंतर्गत है, जबकि हम लोग गोवा के लिए कोई अलग से जनजाति नहीं पढ़े हैं, तो उस पर आपको ऐसा नहीं करना है कि नहीं है, वहाँ पे है बट अलग अलग है, तो वो साथ में मिला जुला होगा। आगे बढ़ेंगे साक्षरता में, तो पूरे भारत में जनजातियों की साक्षरता जो है उनचास उनसठ परसेंट है, फिफ्टी नाइन परसेंट। सर्वाधिक अगर किसी राज्य में बोलेंगे तो मिजोरम में है इक्यानवे पॉइंट सेवन परसेंट। अगर यूनियन टेरिटरी की बात करें तो लक्षद्वीप आएगा, उसमें भी इक्यानवे पॉइंट सेवन परसेंट है। यहाँ की जनजातियां सबसे साक्षर है। अगर न्यूनतम साक्षरता दर वाली क्षेत्र को बोला जाए या राज्य को बोला जाए तो आपको लेना है आंध्र प्रदेश, उनचास दशमलव दो प्रतिशत यहाँ पे जनजातीय साक्षरता है। आगे बढ़ते हैं, जनसंख्या का अगर हम लोग प्रतिशत के अनुसार देखते हैं तो इसको बढ़ते से घटता और घटते से बढ़ता क्रम लिया है, तो जो सर्वाधिक है हमारे पास लक्षद्वीप में है चौरानवे दशमलव आठ प्रतिशत जनजाति है कुल आबादी का, मिजोरम में है चौरानवे पॉइंट चार परसेंट, नागालैंड छियासी पॉइंट पाँच, मिजो मेघालय छियासी पॉइंट एक और अरुणाचल प्रदेश अड़सठ पॉइंट आठ। ऐसे याद कर सकते हो, ल मी ना मे आ, लमी ना में आ आप याद करोगे तो हो जाएगा। ल से लक्षद्वीप, मी से मिजोरम, ना से नागालैंड, मे से मेघालय और आ से अरुणाचल प्रदेश। तो ल मी ना में आ, ये है बढ़ते से घटता क्रम। अगर सबसे ज्यादा बोलेगा किस आपको केंद्र शासित प्रदेश या यूनियन टेरिटरी में है तो आपको लक्षद्वीप लगाना है, सबसे ज्यादा वही है। और अगर राज्य की बात बोलेगा तो मिजोरम लगाना है। ऐसे ही अगर बात करें सबसे कम कहाँ है प्रतिशत के अनुसार, तो उत्तर प्रदेश में है सबसे कम, उसके बाद है तमिलनाडु, फिर बिहार, फिर केरला और उत्तराखंड। तो ये आप कर सकते हो U P, T N, B, K E R और यू के। ये चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, प्रतिशत के अनुसार जनसंख्या सबसे ज़्यादा घटता क्रम में और सबसे कम से ज़्यादा बढ़ते क्रम में, इसको ध्यान में रखोगे। ऐसे ही अगर बात करें जनसंख्या के अनुसार घटता हुआ क्रम, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या मध्य प्रदेश में जनजातियों की, उसके बाद है महाराष्ट्र में, उसके बाद उड़ीसा में, फिर राजस्थान में, फिर गुजरात में, फिर झारखंड में, फिर छत्तीसगढ़ में। कैसे याद रखोगे? पहले एम से दो को पकड़ना है, एम पी और एम एच, एम से दो एम पी और एम एच, उसके बाद और एम पी एम एच और, तो और से उड़ीसा, फिर आर ओ आर का और खत्म हो रहा है तो वहीं से आप आर से शुरू करोगे, आर ए जे और जी यू जे, जो जे से एंडिंग है। शुरुआत में दो में एम है, फिर और आपको बोलना है, और का आर से खत्म हुआ तो आर ए जे, और फिर राजस्थान का जे से आपको जी यू जे, तो दोनों में जे से खत्म होगा। फिर जे से शुरू करना तो जे एच झारखंड, तो जे एच हो गया, और एच के पहले क्या आता है जी, तो सी जी। ये स्टेट है जिसमें जनसंख्या की आबादी जो है ज्यादा से कम में सेट हुई है, इसको आपको ध्यान में रखना है, ये वाली चीजें पूछ सकता है। एक बात का ध्यान रखेंगे, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और पौंडीचेरी ये ऐसे राज्य या केंद्र शासित प्रदेश हैं जहाँ पे जनजाति जनसंख्या बिल्कुल शून्य है, ना के बराबर है। तो इसको आप ध्यान में रखोगे। अगर पूछ दिया किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में जनजातियां नहीं पाई जाती, तो आपको यही लगाना है, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और पौंडीचेरी।